आज फिर से मैं आपके लिए बहुत इंटरस्टिंग टॉपिक लेकर आया हूँ, आज मैं आपको 5 ऐसे कीवर्ट्स बताऊँगा जिनका कॉंपिटिशन काफी लो है, CPC हाई है और उनका सर्च वाल्यूम भी काफी हाई है, इस टॉपिक के उपर आलरेडी मैं एक वीडियो ब बना सकते हैं, और एक चीज ऐसी है, मतलब एक कीवर्ड उसके अंदर ऐसा है, कि आपको आर्टिकल लिखने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, और फिर भी वह आपकी वेबसाइट रैंक करेगी गूगल के अंदर, और आपकी इंकम भी अच्छी खासी होगी, यह सब कैसे ह होगा, वो तो लैप्टॉप की स्क्रीन पर चल के बताऊंगा, पर मैं एक चीज आपको और बताना चाहता हूँ, जो मैं कीवर्ड प्लैनर टूल यूज करता हूँ, वो मैं गूगल एडवर्ड का यूज करता हूँ, मतलब गूगल एडड का, अगर आपके पास कोई और की कीवर्ड को बिल्कुल रहने दे, मैं हमेशा गूगल एडवर्ड के कीवर्ड प्लैनर को यूज करता हूँ, मुझे उसके ओपर ट्रस्ट है, तो मैं आपको उसी का ही एक्जामपल दिखाऊंगा, पर आप अपने हैंट से किसी भी कीवर्ड टूल को यूज कर सकते हैं, और और अप मेरे चैनल में ने हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंऀ और इस बैल आईकन को ज़रूर प्रेस करें, मैं हूँ विदान तो वेल्कम है आपका टेक्नो विदान चैनल में, अब मैं आपको अपने लैप्टॉप की स्क्रीन पर लेके चलता हूँ, सबसे पहला जो keyword है जिसका competition काफी lower cpc आपको high मिलेगा मतलब अगर आपके post के अंदर page के अंदर ads आएंगी तो high cpc वाली ads आएंगी वो keyword है geoprime get result के उपर मैंने click करा और आप देखेंगे friends इसका जो competition है वो बहुत जादा low है और geoprime जो सिफ ये वाला keyword है इसके monthly searches 10,000 से लेके 1,000,000 तक है और इसका cpc 5 रूपे से लेके लगबग 45 रूपे तक है ये ranges बता रखिये bid की तो इसलिए exact इतना है ये confirm नहीं है पर हाँ 5 रूपे से लेके 45 रूपे के बीच में आपको जरूर म यूज कर सकते है maximum मैं Google Keyword Planner का ही यूज करता हूँ तो इसलिए मैं आपको इसमें बता रहा हूँ पर आप अपने हैंड से कोई भी टूल यूज कर सकते है आप देखेंगे friends आपको geoprime membership, geoprime recharge इन सबकी जो सर्चीज है वो काफी अच्छी सर्चीज है और competition बहुत लो है अल्रेडी आप अपनी website बना चुके है blogger के अंदर, wordpress के अंदर उसके अंदर ज्यादा traffic नहीं आरे, views नहीं आरे तो at least आप एक page बना सकते है, geoprime से related वहाँ details डाल सकते है और ज्यादा से ज्यादा keyword को use करें जो keywords यहाँ पे लिखे है उससे आपकी post चल्दी Google में rank करेगी और उसके अंदर internal linking करें, अपने और pages के link उसके अंदर add करें, तो यह keyword बहुत अच्छा है friends, यहाँ से आप इसको नीचे करके भी देख सकते हैं, यहाँ पे आपको काफी सारी details मिल जाएगी, सारे CPC का idea मिल जाएगा, और आप देखेंगे सबका competition यहाँ पे low है, यह सारे keywords friends, आप अपने article के अंदर use कर सकते हैं, या इनकी heading, subheading बना के अप एक paragraph भी लिख सकते हैं, अब चलते हम अपने second keyword की तरफ, अगर आपको याद हो, मेरा last video आपने देखा होगा, तो उसमें मैंने कुम-कुम भागे के बारे में बताया था, अगर आपने उस video को नहीं देख बना सकते हैं, ठीक, ऐसे ही, अब हमारा keyword है, वो CID, आप सब जानते है, CID serial, आज का नहीं काफी पुराना हम अपने TV में देखते आ रहे हैं, तो आप देखेंगे friends, इसमें जो सर्चीज आएंगी, आपको देखके हरानी होगी, मैंने सिर CID लिखा, और यहाँ पर आप दे keywords ले सकते हैं, CID 2019-2018 serial, बंगला CID, तो friends, आप अपनी language में भी post लिख सकते हैं, यहाँ से आप page को नीचे करेंगे, तो आपको काफी सारे ideas मिल जाएंगे, CID से related, इस से related अगर आप post लिखेंगे, कौन से week में, कौन से date को, CID का कौन सा episode था, उसके अंदर क्या हुआ था, अ दूर चेक करें, अब जो मैं आपको next keyword बताने वाला हूँ, friends, उसकी सर्चिस तो बहुत जाद है, उसमें आपकी एक अच्छी खासी website बन जाएगी, और सबसे बड़ी बात, उसमें आपको article लिखने की इतनी problem भी नहीं होगी, वो keyword है, अब आप यहाँ पर देखेंगे, मैं songs लिखने, उसकी list लिखनी है, आपको कोई mp3 downloading website बिल्कुल नहीं बनानी है, अगर आप mp3 download website बनाना भी चाहते हैं, उसका भी तरीका मैंने बताया है, अपने चैनल में आप देखेंगे, फर्स्ट फाला वीडियो है, इसके अंदर मैंने बताया कि आप एक mp3 website कैसे create कर सक आप देखेंगे, पुराने गाने, old songs, हिंदी पुराने गाने, यह सारे keywords यहां पर लिखेंगे, उसके आपको monthly searches भी बताये, competition भी बताया है, और आपको एक idea मिल जाएगा, कि आपको कितना CPC यहां से मिल सकता है, यहां से आप page को नीचे करेंगे, तो friends आप देखेंगे, य और अब जो next keyword है, friends उस पर काम करना है, अगर आपने, तो आपको अभी से start करना पड़ेगा, क्योंकि वो keyword ही ऐसा है, अगर आप अभी काम करना start करेंगे, तो कहीं जाके वो 2-3 महिने में rank करेगा, और उसके बाद आपको उसका benefit होगा, और उस time में उसकी searches बहुत होगा है, मतलब IPL keyword के उपर इतने लोग काम नहीं करते, IPL में कौन-कौन से matches है, किस date को, किस के साथ किस का match है, और matches के result के है, IPL के time में आप वो भी वहाँ पे add कर सकते हैं, एक page create करके, आज तक इतने IPL होगा है, किसने कौन से year में IPL की championship जीती है, friends आप वो भी एक page बना स लोग है, तो आपको यहां से idea लग सकते हैं कि अगर 2019 में इतनी searches हैं, तो 2020 में भी कितनी ज़्यादा searches होगी, तो इसके उपर भी friends आप एक अच्छी खासी website बना सकते हैं, वो website आपकी पूरे साल तो ने चलेगी, पर हाँ, IPL के time में आपको वो अच्छी खासी कमाई करके ज यह evergreen topic है, इसको चाहें आप आज शुरू करें, कल शुरू करें, यह जब मर्जी शुरू करें और जब वो rank होगा, तो friends आपको उसमें काफी benefit मिलेगा, और वो है south movie, get result के उपर मैंने click करा, और यहां पर आप देखेंगे friends, एक लाग से लेके 10 लाग तक है, इसका monthly सर्ची होती है, और इसका CPC आपको आइडिया मिल जागा, एक रूपए से लेके लगबग 16 रूपए तक, और competition इसका low है, इसकी जितनी भी आप नीचे सर्चीज देखेंगे friends, वो एक लाग से लेके 10 लाग तक ही है, और यहां पे जाके आपको सर्चीज कम मिलेगी 10 अजार से ले pages बना सकते है, अब जितने भी मैंने आपको keywords बताया है, उनसे related मैं आपको थोड़ा ओर idea देता हूँ, जिससे आपको help मिल जाएगी इसे long tail करने में, क्योंकि long tail keyword बहुत जल्दी rank होता है, Google open करना है, और जैसे मैंने keyword बताया है, वही आपने यहां पे same type करना है, मैंने यहा keyword मिले है, उसके बाद मैंने enterprise करा, enterprise करने के बाद friends, यहां से आपको काफी सारी list मिल जाएगी, जिससे आप अपने pages बना सकते है, अपनी website बना सकते है, कि कौन से year में, कौन सी movie release होई थी, उसको कितने star मिले है, उसके अंदर hero hero in कौन थे, plus उसकी storyline कहा है, मतलब उस movie की storyline कहा ह तो आप एक help ले सकते हैं, उसे आप अपनी language में बहुत easily लिख सकते हैं, ठीक ऐसी मैंने भी आपको बदाया था old hindi songs, तो आप देखेंगे friends, उससे related भी आपके पास यहां options आ गई, आपको keywords मिल गए, किस तरह अपने keyword को long tail में convert करना है, और उसके आगे आपको कौन से ऐसे words यूज करने हैं, जिसकी वज़े से Google के अंदर आपकी post जल्दी rank करें, यह सारी वही list दिखा रहा है keywords की, जो Google के अंदर searches जादा होती है, यहां पे मैंने enterprise करा, और आप देखेंगे यहां पे भी आपको अच्छी खासी list मिल गई, यहां से आप एक idea लेके अपने pages create कर सकते हैं, और यहां से friends मैं page को नीचे करूँगा, और आप देखेंगे बिल्कुल last में भी आपको यहां पे helping keywords मिल जाएंगे, तो इस तरह से आपको यहां से help मिल जाएगी, long tail keywords की, अगर आपके पास कोई और source है, जहां से आप long tail keywords निकाल सकते हैं, तो friends आप उसको भी use कर सकते ह है, CPC काफी अच्छा मिलेगा, और search volume तो बहुत ही अच्छा मिलेगा, और जैसे मैंने आपको इंट्रो में बताया था, कि आपको article लिखने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, आप समझ गए होंगे, वो कौन से ऐसे एक-दो keyword है, जिसके अंदर आपको article नहीं लिखना, फि सब्ता के लिए, जै हिंद, जै भारत!